Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर 4, लेक्चर नंबर 7, nootropic एजेंट्स, है ना। nootropic शायद कभी सुना हो, अब मेरे ख्याल से ना कभी सुना हो, ठीक है, अलग सा वर्ड है nootropic. कहां से आता है, क्या है, तो छोटा सा एक हिंट दे दूं, इसके अंदर जो भी दवाइयां होंगी वो हमारे दिमाग को तेज करेंगी, अलर्ट कर देती हैं, हमारे काम के अंदर दिमाग की क्षमता को बढ़ाती हैं। तो अब दिमाग की क्षमता यानी कि दिमाग की क्षमता क्या होती है, हमारे सोचने समझने की शक्ति है, हमारे जो याद करने की शक्ति है, है ना, लर्न करने की पावर है, किसी चीज को समझने की पावर है। तो वो चीज जो हम लोग अपना दिमाग फटाफट चलाते हैं एक्टिव मोड में, वो चीज को ये इंक्रीज करती है। तो यानी कि वो पार्ट कहाँ रहता है हमारा, सेरेब्रल, जो दिमाग का सेरेब्रल वाला पार्ट होता है अपना, सेरेब्रम, सेरेब्रल, तो सेरेब्रल वाला पार्ट है, इसीलिए क्योंकि वो दिमाग के सेरेब्रल वाले पार्ट को एक्टिव करता है, इसीलिए इसको हम लोग दो चीजें, कॉग्निशन, कॉग्निशन का मतलब होता है फटाफट हम लोग कोई चीज जब सोचते हैं, है ना, जब हम लोग, आ, <clears throat> d pharm 1 की फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं तब भी मैंने सारे शब्दों का, आ, बताया हुआ है। कॉग्निशन क्या होता है, जब हम लोग फटाफट कोई चीज को सोचते हैं, तर्क करते हैं, एक तरह से कह सकते हैं हम लोग जो तर्क कर रहे हैं हम लोग। और सेरेब्रल हमारे ब्रेन का पार्ट है जहां पर ये तर्क करने की क्षमता या शक्ति होती है, तो इसीलिए इसको हम लोग कॉग्निशन इनहेंसर, जो हमारे कॉग्निशन तर्क करने की क्षमता को बढ़ा देता है, या सेरेब्रो एक्टिव ड्रग भी कहते हैं, यानी कि जो हमारे ब्रेन के सेरेब्रल वाले पार्ट को क्या कर देगा, इनहेंस करेगा। अब नू, नू का मतलब होता है माइंड, नूज, और ट्रोपिन का मतलब होता है टर्न और चेंज, चेंज करना, बदल देना, किस रूप में, ड्रग विच इंप्रूव मेमोरी। तो कहीं ना कहीं दिमाग को तेज करना, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, nootropic पड़ गया है, ठीक है ना। कोई ज्यादातर वर्ड क्या हमारे वही लैटिन और ग्रीक से आते हैं, तो इसीलिए ये नाम पड़ा nootropic. These are heterogeneous group of drug. Heterogeneous जो एटम इसके अंदर होते हैं, ठीक है, जो केमिकल स्ट्रक्चर होगा, develop for use in dementia, dementia वही हो गया भुलक्कड़पन जो होता है अपना, एंड अदर सेरेब्रल डिसऑर्डर, यानी कि जो हमारा सेरेब्रल वाला पार्ट है वहां पे कोई डिसऑर्डर है तो उसके लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। और डिमेंशिया मतलब क्या, भूल, भुलक्कड़पन होना, दिमाग का उतना हमारा तेज ना होना। Nootropic refer to as smart drugs, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्मार्ट ड्रग्स भी कहते हैं ना, क्यों, हमको स्मार्ट बना देता है। <laughs> देखो खाना नहीं लगना है, ठीक है, कि ढूंढ लो कहीं से nootropic, कहीं से सॉल्ट मिल जाए, ये काम नहीं करना, हम लोग नॉर्मल इंसान हैं। ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों को दिक्कत हो जाती है। अभी हम नॉर्मल हैं, इससे जब हमारा फंक्शन लो हो जाएगा किसी बीमारी की वजह से, तब इसका इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है ना। इनको हम लोग स्मार्ट ड्रग भी कहते हैं, as they are associated with increased intelligence, motivation and mental energy. तो हमारे दिमाग का जो इंटेलिजेंस है, मोटिवेशन और मेंटल एनर्जी, इन तीनों चीजों को क्या करता है, ये बढ़ा देता है। आइए फटाफट इसका देखते हैं हम लोग क्या कहते हैं क्लासिफिकेशन। तो कोलिनर्जिक एक्टिवेटर्स, ग्लूटामेट एंटागोनिस्ट और मिसलेनियस ड्रग। अब यहां पर वही आ गया अपने पास, कोई भी दो, जैसे रिवास्टिजिमीन, इसमें तो एक ही है मेमेंटीन, और इसमें पायरासिटेम, ठीक है ना, ये याद कर लोगे, और दूसरा है पायरिटिनॉल, ठीक है, इसमें रिवास्टिसिन और डोनपेजिल, ठीक है, कोई मतलब दो दो याद कर लेंगे और ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लासिफिकेशन यहाँ पर खत्म हो जाता है। क्लियर है? तो बहुत बड़ा क्लासिफिकेशन नहीं है, इजी क्लासिफिकेशन है नूट्रॉपिक का, डेफिनेशन क्लियर होगी हमारे दिमाग में। अब फार्माकोलॉजिकल एक्शन क्या होगा, एक तो ये सारे के सारे क्या होते हैं वैसोडायलेटर, और दूसरा, दूसरा इसके तीन और ऐड कर सकते हो यहां पर, तीन कौन कौन से ऐड रख सकते हो, इंक्रीज इंटेलिजेंस, ठीक है ना, increase mental energy, increase cognition power या कॉग्निशन एबिलिटी, इस तरीके से ये वर्ड यहां पे जोड़ करके इसके फार्माकोलॉजिकल एक्शन, क्योंकि सारा ब्रेन से ही पार्ट है तो इसका दूसरा अलग हमारी बॉडी पे कोई खास असर नहीं देखा गया है, तो ब्रेन को लेकर के है, तो ये सारे तीन वर्ड इंक्रीज मोटिवेशन यानी ये भी ब्रेन से है, तो इन शब्द को लगा करके ये सारे हमारे क्या pharmacology यानी कि हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं ये असर कर रहे हैं। डोज, रिवास्टिग्मीन डोज क्या है, इनिशियली 1.5 mg BD लेंगे यानी कि सुबह शाम, then increase every 2 week by 1.5 mg, और हर 2 वीक के बाद जो 1.5 mg के बाद 1.53 mg कर देंगे per day up to 6 mg, ठीक है ना। तो अब ये डोन, आ, डोनपेजिल, जैसे मैं हमेशा बताता हूं क्या तरीका रहेगा, क्या तरीका रहेगा कि एक इसका याद करेंगे, एक इसका याद करेंगे, इसका, इसका याद करेंगे, पहले ये इस तरीके से तीन याद कर लेंगे, फिर उसके बाद जो तुम्हें आसान लगते हैं वो याद है। जितनी कैटेगरी है ड्रग की उन सबकी एक एक याद करोगे, उससे बेनिफिट क्या मिलता है, हमें ड्रग का क्लासिफिकेशन भी याद बना रहता है और हर एक क्लासिफिकेशन का एक एक एग्जाम्पल भी हमको याद बना रहता है। क्लियर है? तो अब यहाँ पे बहुत सारे दे दिए मैंने, जो तुम्हारा मन करता है वो, जैसे पायरासिटेम, ठीक है, ये दो तीन जो मैं टिक कर देता हूं उनको पक्के से कर लें। नेक्स्ट भी होना चाहिए हमारे पास, ठीक है, पायरिबडिल, सिटिकोलिन, जिंजको बिलोबा, एक ये याद कर लोगे, ठीक है। तो जो जो मैं टिक मार देता हूं उनको थोड़ा सा ज्यादा ध्यान से पढ़ लें, क्योंकि हो सकता है वो सेपरेटली उनके बारे में पूछ ले, वैसे बहुत रेयर है कि सेपरेटली उनके बारे में पूछेगा, बट हाँ हमको आना चाहिए। अब इंडिकेशन, इंडिकेशन में सीधी सी बात है, है ना, गूगल पे डाल दो क्या मेंटल इलनेस या memory disease related to memory, हमारी मेमोरी से रिलेटेड डिजीज, तो मेमोरी से रिलेटेड डिजीज। अब देखो यहां से क्वेश्चन क्या बन सकता है, इनडायरेक्टली क्वेश्चन, जैसे कि तुम लोगों ने देखा होगा पेपर हम डिस्कस करते हैं, मैंने प्रीवियस ईयर के पेपर भी डिस्कस किए हैं, अगर क्वेश्चन डायरेक्ट आता तो अच्छी बात है, इनडायरेक्ट क्वेश्चन कैसे आएगा, the drug which enhance memory, which enhance memory. तो मेमोरी को इनहेंस करने वाला ऐसा तो कुछ हमने पढ़ा ही नहीं मेमोरी इनहेंस के लिए। हाँ, माइंड इंटेलिजेंस वगैरह वो सब पढ़ा हो, तो मेमोरी को इनहेंस करने वाले ड्रग ये सारे आते हैं। तो मेमोरी को अफेक्ट करने वाली disease Alzheimer, multi infarct dementia, भुलक्कड़पन से कहीं ना कहीं रिलेटेड है। माइल्ड कॉग्निटिव इंपेयरमेंट, कॉग्निटिव मतलब सोचने समझने की क्षमता जो हमारी कम हो जाती है, या इसी को हम कहते हैं कॉमन सिम्टम्स ऑफ एल्डरली। बुढ़ापे में आते आते थोड़ा सा हमारा जो तर्क करना और चीजों को कोरिलेट करने की क्षमता हमारी कम हो जाती है। डिजीनेस, हल्का हल्का चक्कर ऐसा आएगा, दिमाग कमजोर हो जाता है। एंड एपिसोडिक मेमोरी लैप्स, कभी कभी टाइम टाइम पर मेमोरी एकदम खो जाती है, अरे यार अभी कुछ कर रहे थे पता नहीं कहाँ गया, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ठीक है। मेंटल रिटार्डेशन इन चिल्ड्रन, बच्चों में दिमाग डेवलप नहीं हो पा रहा है। लर्निंग डिफेक्ट, लर्निंग में दिक्कत है। अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर, जो अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर जिसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, बच्चों में होता है कि उनको ऐसा फील होता है कि कोई उनको अटेंशन नहीं देता है। ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक है ना, इस्केमिक मतलब जो हमारा ऑक्सीजन नहीं मिल पाता उसकी वजह से जो सेरेब्रल वाले पार्ट में अफेक्ट पड़ता है। सेरेब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट, इसी वाले पार्ट का दिमाग का हमारा कोई एक्सीडेंट हो जाए या उस पर स्ट्रोक लग जाए, स्ट्रोक आ जाए, ठीक है ना, हेड इंजरी हो जाए या ब्रेन सर्जरी हो जाए, तो कहीं ना कहीं ये सारी वो चीजें हैं, ये सारी चीजें मिलकर के ले देकर हमारा सेरेब्रल वाले पार्ट या हमारी मेमोरी को अफेक्ट करते हैं। बात समझ में आ रही है तो ये याद कर लेंगे। कॉन्ट्रा इंडिकेशन इसका कुछ खास नहीं है। Nootropics are contraindicated in hypersensitivity, अगर ये तो हर किसी में लिख सकते हो, अगर कोई ड्रग हाइपर सेंसिटिव है किसी के लिए, खाने से उसको रिएक्ट कर जाती है। प्रेगनेंसी और लैक्टेशन, यही बड़ा कॉमन है, प्रेगनेंसी के समय बड़ा ध्यान से यूज करना होता है, लैक्टेशन के समय बड़ा ध्यान से इन ड्रग्स का यूज करना होता है। एक रीनल इंपेयरमेंट मैंने बताया था, रीनल और किडनी वाला, ओ, किडनी और लिवर वाला भी आता है, खैर वो यहाँ पर नहीं है। तो ये तीन चार पांच ऐसे हैं कि कॉन्ट्रा इंडिकेशन में सब में लिख सकते हो, लेकिन सबके स्पेसिफिक याद रखो तो अच्छी बात है। पता चला उसने तीन ड्रग दे दिए और तीनों के ही कॉन्ट्रा इंडिकेशन लिखने के लिए दे दिए, है ना, तो फिर सब में सेम सेम लिखोगे तो दिक्कत आएगी। क्लियर है? तो कॉन्ट्रा इंडिकेशन, और ये हमारा छोटा सा लेक्चर खत्म हो जाता है, ठीक है ना। तो अब काफी छोटे छोटे लेक्चर आ रहे होंगे, कुछ बच्चे जो पहले बड़ा परेशान थे pharmacology के स्टार्टिंग के चैप्टर, है ना, कि सर बड़े लेंदी लेंदी चैप्टर बना दिए हैं, वो इंट्रोडक्शन था बेटा, इसीलिए वहां पर मैं भी मजबूर था, इंट्रोडक्शन में बहुत सारी चीजें होती हैं तो सब एक्सप्लेन करना पड़ता था। अब देखो छोटे छोटे लेक्चर बन रहे हैं, मैं भी छोटे छोटे बना रहा हूँ, आठ आठ दस दस मिनट के, फटाफट देख के तुम लोग खत्म कर देते होगे, क्योंकि मैं भी इसमें तीन तीन चार चार मर्ज कर सकता हूँ, तो ये लेक्चर फिर लेंदी हो जाएगा, तो लेकिन उसमें मजा नहीं है। अब क्या दस मिनट का है, तुमने देखा अरे दस मिनट का है, चलो दस मिनट अभी खाना खाने में मम्मी रोटियां बना रही है दस मिनट सीखने में, तो फटाक से दस मिनट वाला लेक्चर देख लिया हमने, है ना। <laughs> तो इससे तुम लोगों को कहीं ना कहीं बेनिफिट रहेगा, ठीक है। तो पढ़ते रहें, रिवाइज करते रहें, और कोई जरूरत है तो मुझे कॉल करें, ये ऐप है आपका, ठीक है। लेक्चर नोट्स यूट्यूब में मिल रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, बाद एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए ऐप है, ठीक है ना। तो पढ़ना है और रिवीजन करना है। All the best.